Hi I am Aryan. आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। मेरा पहला सेंटेंस है, तुम्हें मुझसे क्या परेशानी है? इसे इंग्लिश में बोलेंगे what is your problem with me. क्या होगा English? What is your problem with me. इसे शॉर्ट में भी बोल सकते हैं what's your problem with me. मेरा अगला सेंटेंस है, एक बात तो पक्की है। इसे इंग्लिश में बोलेंगे one thing is for sure. क्या होगा? One thing is for sure. मेरा अगला सेंटेंस है, मुझे अकेला छोड़ दो। इसे इंग्लिश में बोलेंगे लीव मी अलोन। क्या होगा English? Leave me alone. अगला सेंटेंस है, जो कहना है कहो। इसे इंग्लिश में बोलेंगे say whatever you want to say. क्या होगा English? Say whatever you want to say. आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। मेरा अगला सेंटेंस है, तुम इसी लायक हो। इसे इंग्लिश में बोलेंगे you deserve this only. क्या होगा English? You deserve this only. मेरा अगला सेंटेंस है, कोई बात नहीं यार। इसे इंग्लिश में बोलेंगे नो वरीज मैट। क्या होगा English? No worries mate. मेरा अगला सेंटेंस है, उसे समय लेने दो। इसे इंग्लिश में बोलेंगे let him take time. क्या होगा English? Let him take time. मेरा अगला सेंटेंस है, बहाने मत बनाओ। इसे इंग्लिश में बोलेंगे don't make excuses. क्या होगा English? Don't make excuses. मेरा अगला सेंटेंस है, यह दोबारा मत बोलना। इसे इंग्लिश में बोलेंगे don't utter it again. क्या होगा English? Don't utter it again. अगला है, इतना गुस्सा ठीक नहीं, इतना गुस्सा मत करो। इसे इंग्लिश में बोलेंगे don't lose your temper. क्या होगा English? Don't lose your temper. अगला है, कोई हर्ज नहीं। इसे इंग्लिश में बोलेंगे it does not matter. It doesn't matter. क्या होगा English? It doesn't matter. अगला है, सब्र रखो। इसे इंग्लिश में बोलेंगे have patience. क्या होगा English? Have patience. मेरा अगला सेंटेंस है, अच्छे दिन आएंगे। इसे इंग्लिश में बोलेंगे बेटर डेज will come. क्या होगा English? Better days will come. अगला सेंटेंस है, मेरा मुंह मत खुलवाओ। इसे इंग्लिश में बोलेंगे don't make me से। क्या होगा English? Don't make me say. मेरा लास्ट वाला सेंटेंस है, क्या अनाप शनाप बक रहे हो। इसे इंग्लिश में बोलेंगे what rubbish are you talking about. Video को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को बजा दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे नए वीडियोज के।